कई बार ना हम लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न में होते हैं, हमें समझ नहीं आता कि हम करियर को लेके किस ट्रैक पे जाएं। बहुत सारे कन्फ्यूज़न, मतलब बहुत सारे thoughts. Hello everyone, welcome to Upasana ki duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। तो यार आज जो है हम बात करने वाले हैं BAMS को लेके, चाहे आप कह लो मेरी जर्नी को लेके या फिर एक BAMS doctor की लाइफ कैसे होती है या फर्दर उसकी लाइफ कैसे होती है और कैसे कैसे प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पे हम किसी पैथी का कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं क्योंकि ऑब्वियसली यार हर पैथी अपनी जगह पे अलग है। जैसे कि अगर मैं MBBS की बात करूँ, ठीक है, अगर एक पेशेंट वेंटिलेटर पे है, आईसीयू में है, डेफिनेटली वहाँ पे वही वर्क करेंगे, ठीक है। लेकिन वहीं बात करें हम क्रॉनिक डिजीज़ की तो वहाँ पे Ayurveda बहुत अच्छा काम करता है। तो आप लोगों के जो भी सवाल हैं इस चीज़ को लेके आप लोग पूछ सकते हैं, पर फिर भी मैंने कोशिश की है इस video में मैक्सिमम क्वेश्चंस को कवर करने की। जो मेरे पास डीएम आते हैं या मेल आती हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने neet का एग्ज़ाम दिया, मैम क्या सच में BAMS ले लें, अच्छा होता है। और सबसे कॉमन क्वेश्चन आता है, मैम मार्क्स कम आने पे ही लोग BAMS क्यों लेते हैं? तो यहीं से शुरुआत करते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है, बट हाँ 90% लोग ऐसा ही करते हैं कि मार्क्स कम आया, कुछ ना होने से कुछ ले लें, क्योंकि उन्हें उसका कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं होता। MBBS में आप एलोपैथी पढ़ते हो, देखो MBBS itself is a bachelor degree वो है, BAMS भी एक बैचलर है, ठीक है। और दोनों में डिफरेंस क्या है कि जो आप वहाँ पे एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, मेडिसिन, ऑब, गायनी, जो भी सब्जेक्ट वहाँ पे पढ़ते हो, सेम आप Ayurveda में पढ़ रहे हो और उसके साथ आप Ayurveda का अलग से भी पढ़ रहे हो। तो वहाँ पे आप ना साढ़े पाँच साल में दोनों चीज़ें कवर करते हो। लेकिन इस चीज़ के बारे में हमें पता ही नहीं होता और लोगों को लगता है Ayurveda मीन्स संस्कृत। ऐसा नहीं है। आप एनाटॉमी बीडी चौरसिया वहाँ पढ़ रहे हो, आप यहाँ भी पढ़ोगे। सैमुअल फिजियोलॉजी में आप वहाँ पढ़ रहे हो, यहाँ भी गायनी, ऑब्स, ईएनटी, ऑप्थेल्मो, जितना आप वहाँ पढ़ रहे हो। और डाइसेक्शन, आप लोग जो है BAMS में भी डाइसेक्शन करेंगे, तो वहाँ पे कुछ डिफरेंट नहीं है। फिर इसके बाद क्वेश्चन आता है कि क्या एक BAMS doctor एलोपैथी प्रैक्टिस कर सकता है? जी हाँ, बहुत सारे ड्रग्स हैं जहाँ पे मेंशन है। और इवन मैं आज के टाइम की बात करूँ ना, मतलब I am very surprise कि मेरे पास कुछ दिन पहले मैं एक बताऊँ, मेरे पास एक गायनिक आए थे कंसल्ट करने के लिए। तो हम एक जनरली वो बहुत अच्छी प्रैक्टिस करते हैं, दिल्ली में है। तो उन्होंने मुझे कहा मैम मेरे पास ना जैसे एजोस्पर्मिया के पेशेंट आते हैं, लो स्पर्म काउंट के, तो मैं ना उसमें आयुर्वेदिक ये मेडिसिन देती हूँ, आपको तो पता होगा कि ये वाला घृतम है और बहुत अच्छा काम करता है। तो मुझे ना बहुत खुशी हुई। तो कहते देखिए हम Doctor हैं, ये तो लोगों का माइंडसेट है, पर हमें तो रिजल्ट पे काम करना है। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसा कुछ नहीं है कि आयुर्वेदिक मेडिसिन स्लो काम करती है, उसका इफेक्ट धीरे है, नहीं। पता क्या फ़र्क है सबसे बड़ा जो मैंने अपने करियर में ऑब्जर्व किया, मैं पास्ट सेवन ईयर से प्रैक्टिस कर रही हूँ, कि फ़र्क सिर्फ इतना है कि जब आप एक एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाते हो, वो क्या करता है, आप अंदर जाते हो, वो आपको बोलेगा, प्रिस्क्राइब करेगा, पाँच दिन खा के दोबारा आ जाना, तो आपका माइंड सेट होता है कि पाँच दिन, ठीक है। और चाहे पाँच पाँच दिन करके आप छः महीने, एक साल, दस साल चक्कर लगा लो, चाहे आप डायबिटीज़ में हो या अर्थराइटिस में हो, वहाँ पे आपको वो बोल देते हैं भाई सारी ज़िंदगी दवाई खानी है, थायराइड शुरू होता है आपको खाना है। और एक आयुर्वेदिक डॉक्टर वो आपको क्लियर बोल देगा कि छः महीने से एक साल मान के चलो। तो आपको क्या होता है ना, हमारा ह्यूमन नेचर है, माइंड सेट है, पाँच दिन चाहे दस चक्कर लग जाएं, लेकिन छः महीने इकट्ठा बोल दिया तो उसमें कहीं ना कहीं वो चीज़ हमें डिस्टर्ब करती है। सिर्फ ये डिफरेंस है। जितनी भी क्रॉनिक डिजीज़ है, क्रॉनिक से क्रॉनिक अर्थराइटिस है, स्पॉन्डिलाइटिस है, Ayurveda उसको कम्प्लीटली क्योर कर देता है। और अब यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आता है अर्निंग पे। यार ऐसा नहीं है, मतलब अगर मैं बिल्कुल सिंपल भाषा में बोलूँ ना कि एक माइंड सेट होता है कि MBBS ही ज़्यादा अर्न करता है, ऐसा नहीं है। आजकल तो गवर्नमेंट सर्विसेज में भी ऑलमोस्ट पे स्केल इक्वल है, ठीक है, प्राइवेट जगह पे भी BAMS भी बहुत अच्छा अर्न करें, MBBS भी। और यार जिनको नॉलेज नहीं है एट द एंड, ठीक है, एक बार तो पेशेंट आ जाएगा, लेकिन अगर नॉलेज नहीं है ना, तो अगर आपकी कोई भी डिग्री है, आप मास्टर्स कर लें, एम एस, एम डी, उसके आगे भी दस डिग्री कर लें, नॉलेज नहीं है तो कोई भी एक टाइम के बाद आपके पास उतना ज़्यादा आएगा नहीं, ठीक है। हर कोई, क्योंकि एक डॉक्टर की लाइफ जो मुझे लगता है, मेरा एक्सपीरियंस है कि जो एक पेशेंट ठीक होता है वो दूसरे को बताता है, ऐसे जो चेन बनती है ना, उससे बेस्ट एडवर्टाइजमेंट एक डॉक्टर के लिए कुछ भी नहीं हो सकती। तो कहने का मतलब ये है कि चाहे आपके पास डिग्री कोई भी है, आपका जो मेन काम है, ठीक है, वो है पेशेंट को ठीक करना। और जब आपसे पेशेंट सेटिस्फाई है, वो ठीक हो रहा है, तो आप कितनी भी डिग्रियां लेके चल लीजिए, बड़ी से बड़ी या कम से कम, कभी भी पेशेंट आपसे ये चीज़ पूछेगा ही नहीं, क्योंकि वो आपके ट्रीटमेंट से सेटिस्फाइड है। अब मैं अपनी एग्जांपल लेती हूँ, मेरे पास बहुत सारे बच्चों के आते हैं, वो सबसे पहले ना मेरे से पूछते हैं, मैम हम ना डिग्री कर लेंगे, हम कितना कमा लेंगे। आप ज़िंदगी में कमाने की तरफ सोच के चलोगे ना पहले ही, कभी भी नहीं होगा, आप अर्न ही नहीं कर पाओगे। आप खुद को पॉलिश करो, पता आप नॉलेज उतना बढ़ाओ, ठीक है। कोई भी पैथी है, कोई आपको वहाँ सिखाता नहीं है, आप अपने ऑब्जर्वेशन से, एक्सपीरियंस से सीखते हो, ठीक है। बुक्स पढ़ो, अच्छे से सीखो, उनको डेली लाइफ में अप्लाई करो, कैसे चीज़ें होती हैं, फिर आप अपने आप को ना यहाँ पे देखोगे और आप कंपैरिजन करोगे, आज यार मुझे भी सात साल लगे हैं यहाँ आने में, ठीक है, और अगले शायद सात साल में और यहाँ पहुँचूँ, लेकिन सात साल पहले मैं भी यहीं पे थी जब मैंने शुरुआत की थी। तजुर्बा आता रहा, आज मैं अपनी मेडिसिन बना रही हूँ, अपने कॉम्पोजिशन है, कॉम्बिनेशन है, मैन्युफैक्चरिंग है, आप भी कर सकते हो और मुझसे भी बहुत बेहतर कर सकते हो। रही बात अर्निंग की, देखिए, मैं कोई ये नहीं कह रही, लेकिन फिर भी भगवान की दया से आज मैं उस लेवल पे हूँ कि जो चीज़ मुझे चाहिए, मेरे पेरेंट्स को चाहिए, वो इच्छाएँ मैं पूरी कर रही हूँ। मैंने एक क्लिनिक से जर्नी स्टार्ट की थी, आज मेरा अपना हॉस्पिटल है, पेशेंट वहाँ पे एडमिट होते हैं, आईपीडी है। एक टाइम पे सिर्फ ओपीडी होती थी और शायद आने वाले कुछ और साल में मैं इसको बहुत अच्छे लेवल पे लेके जाऊँगी। एग्जाम्पल आप पतंजलि के ले लो, श्री श्री रविशंकर ले लो, मतलब बहुत सारे ऐसे सेंटर्स हैं, ठीक है। बस एट द एंड ये है कि आपको कॉन्फिडेंस रखना है, अंडर एस्टिमेट नहीं करना है कि मेरे मार्क्स कम है मैं इसलिए BAMS लूँ या मुझे देख के। BAMS इसलिए लो क्योंकि आप करना चाहते हो, आपका इंटरेस्ट है। जब मैंने जर्नी स्टार्ट की थी, मुझे आज भी याद है कि चलो जब टीवी पे प्रोग्राम आते थे वो एक कॉन्सेप्ट था, बट जब क्लिनिक की चेन स्टार्ट की थी मैंने इवनिंग टाइम में, कई बार तीन तीन चार चार दिन ऐसे हो जाते थे मेरे पास एक भी क्लाइंट नहीं होता था, बट मैंने तब भी हिम्मत नहीं हारी, ठीक है। समय लगा, फिर एक क्लाइंट बनना शुरू हुआ, दो, ठीक है। उसके बाद जो आपका वर्ड ऑफ माउथ होता है ना, उससे आप धीरे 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 ग्रो करना स्टार्ट हुए, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ तक पहुँच गई। आज मेरे इंटरनेशनल क्लाइंट्स हैं, ठीक है। अभी भी चल रहा था कनाडा से, इससे पहले यूएस से क्लाइंट थे। क्यों? क्योंकि उनकी फैमिली यहाँ ठीक हो रही है और वो इतनी दूर से हमारे यहाँ पे आ रहे हैं स्पेशली पंचकर्मा करवाने, ठीक है। हमने पंचकर्मा सेंटर डेवलप किया, ऐसा सेंटर जो शायद ही आपने देखा हो, उसके अंदर वो इन्वायरमेंट क्रिएट किया। और जिन भी पेशेंट में पेशेंस नहीं होता ना, मैं आपको कह रही हूँ, आप पंचकर्मा करवा के देखिए, आप 10 दिन में अपनी प्रॉब्लम को 40%, 50%, 60% रिकवर फील कर सकते हो, ठीक है। इसीलिए यार जो Social Media है ना, मुझे ऐसा लगता है कि आज के टाइम में ये होना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने भी स्टार्ट नहीं किया था, मुझे 7 ईयर हो गए, हमने भी अप्रॉक्स लास्ट ईयर ये चीज़ स्टार्ट की, बट येस अगर मैं इसको पॉजिटिवली लेके चलूँ तो जो पेशेंट ठीक हो रहे थे उन्हें बहुत अच्छा पता चला। बट बहुत सारे इंटरनेशनल क्लाइंट्स आते हैं, वो बोलते हैं कि मैम अगर ये नहीं होता हमें पता नहीं चलता और हम कभी शायद ठीक ही नहीं हो पाते। इसके बाद बहुत सारे फेमस इन्फ्लुएंसर्स हैं, हम जैसे खुद हैं, ठीक है, आप लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहे हो, लेकिन मैंने उनका भी ट्रीटमेंट किया। ऐसे ऐसे हैं जैसे स्पॉन्डिलाइटिस का मेरा एक केस था, ठीक है, बहुत फेमस है वो शेयर मार्केट में, तो उनका बहुत ही अच्छा है, तो वो कहीं ठीक नहीं हो रहे थे, बैंगलोर से हैं वो, उनको इतनी प्रॉब्लम थी स्पॉन्डिलाइटिस, पंचकर्मा किया और आज वो इतना बेटर फील कर रहे हैं, ऑलमोस्ट रिकवर हो चुके हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आपको खुद पे कॉन्फिडेंस है ना, तो आप धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ते जाओ, आपको खुद वो कामयाबी मिलेगी, आप सोच भी नहीं सकते। एक टाइम पे एक भी पेशेंट नहीं था, एक टाइम पे वेटिंग है। तो आप खुद सोचिए कि यहाँ से यहाँ तक का सफ़र में एक लंबा समय लगता है। और फिर से मेरी बात याद रखना कि पैसे के पीछे मत भागो, खुद को उस लायक बनाओ कि पैसा अपने आप चल गया। और देखो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, हर इंसान कमाना चाहता है, मैं भी चाहती हूँ भाई, मेरी भी ख्वाहिशें हैं, अगर मैं मेहनत कर रही हूँ तो मैं क्यों ना कमाऊँ, ठीक है, मेरे भी सपने हैं और उसके लिए यार बिना पैसों के तो आज के टाइम में कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। कमाने का सोचो बट अपने को पॉलिश करके कि आपका नॉलेज उतना बूस्ट हो जाए।
तो बस अब से ये सब उन बच्चों के लिए है या उन डॉक्टर्स के लिए है जो कहीं ना कहीं डीमोटिवेट होते थे। बहुत सारे इसमें ऐड करूँगी कि मैम आप प्लीज़ यहाँ प्रैक्टिस करवा दो, यहाँ आप सोचिए कि मेरे पास तो बहुत सारे मैसेज आते हैं, बट यार इतना पॉसिबल ही नहीं है कि इतने सारे मैं उनको प्रैक्टिस करवा पाऊँ। और प्रैक्टिस जो है ना और ये चीज़ें नॉलेज एक्सपीरियंस के साथ आती है। अगर आप सोचते हो कि दस दिन में आ जाएगा तो डेफिनेटली मैं सबकी हेल्प करती। तो I hope कि जिनका भी कॉन्फिडेंस neet एग्ज़ाम के बाद डाउन था उनके लिए ये video है, तो आपका कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं बूस्ट हुआ होगा। और अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम है, सर से पैर तक कोई भी क्रॉनिक से chronic, migraine, depression, stress, anxiety, PCOD, thyroid, constipation, piles, infertility को लेके परेशान है, मतलब कोई भी प्रॉब्लम, स्पॉन्डिलाइटिस है, अर्थराइटिस है, डिस्क बल्ज है, एक बार आप हमारा ट्रीटमेंट ट्राई करना, आपको खुद पता चल जाएगा कि Ayurveda किस लेवल पे काम करता है। और Ayurveda में भी वेद Ayurveda. आप लोगों ने मुझे upasana ki duniya को बहुत प्यार दिया है। I hope मेरी जर्नी अच्छी लगी और आपको कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव ट्रैक पे जाने में हेल्प करे। मुझे बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।